आज मैं आपको कहानी सुनाने वाला हूं दो indian spies की, मतलब दो भारतीय जासूसों की। मेरा पहला spy वो है जिनके बिहाफ पर जब Henry Yule ने अवार्ड रिसीव किया था, जी हाँ वही Henry Yule जिनकी कहानी मैंने अपने इस एपिसोड में बताई है। तो जब हेनरी ने ये अवार्ड रिसीव किया था तो उन्होंने कहा था कि his observations have added a larger amount of important knowledge to the map of Asia than those of any other living man. यानी कि इस इंसान ने एशिया के नक्शे के लिए जो काम किया है उतना शायद और किसी भी इंसान ने नहीं किया है। मेरे दूसरे spy जो हैं, इन्होंने अगेंस्ट ऑल ऑड्स अपना काम पूरा किया, पर तब भी इन्हें क्रेडिट नहीं मिला और वो इतिहास के पन्नों में खो गए। लेकिन इन दोनों की ही कहानी बहुत मज़ेदार है। जी हाँ, ये कहानी है दो spy एक्सप्लोरर्स की। Hello everyone, welcome to episode six of fascinating facts and amazing stories. मेरा नाम है Akshaya Kapoor. 1860 में भारत का नक्शा बनाने के बाद ब्रिटिशर्स हिमालय के आगे क्या है ये जानना चाहते थे। जानने की दो प्रमुख वजह थी। एक तो वो अपना ट्रेड बढ़ाना चाहते थे और दूसरा कि अब रूस यानी कि रशिया सेंट्रल एशिया में अपना दबदबा बनाना शुरू कर चुका था। दिक्कत यह थी कि चाइना की किंग डायनेस्टी का 1791 साइनो नेपालीज वॉर के बाद से तिब्बत की पॉलिटिक्स में दबदबा था और इसलिए तिब्बत अथॉरिटीज किसी भी यूरोपियन को अपने देश में घुसने नहीं देती थी। जिन्होंने भी कोशिश की उन्हें बंदी बनाकर मार दिया गया था। ब्रिटिशर्स अब थक चुके थे कोशिश कर करके। लेकिन इसी बीच the great trigonometrical सर्वे के एक एस्ट्रोनॉमिकल असिस्टेंट थॉमस मॉन्टगोमरी ने एक सुझाव दिया कि क्यों ना भारतीय मूल के एक्सप्लोरर्स को spy बनाकर तिब्बत भेजा जाए। उनके इस सुझाव को 1862 में जाकर मंजूरी मिली और अब ग्रेट ट्रिग्नोमेट्रिकल सर्वे की टीम ढूंढ रही थी एक भारतीय मूल के एक्सप्लोरर को जिसे spy बनाकर तिब्बत भेजा जाए। और यहां एंट्री होती है हमारे आज के एपिसोड के हीरो की, जिनका नाम था या जिनका नाम है नैन सिंह। पंडित नैन सिंह का जन्म उत्तराखंड के मिलाम गांव में हुआ था। नैन सिंह भोटिया जाति के थे। भोटिया जाति के लोग उत्तराखंड में रहने वाले वो लोग हैं जिनके पूर्वज तिब्बत से थे। नैन अपने स्कूल खत्म करने के बाद अपने पिता के साथ कई बार तिब्बत के अलग-अलग शहर जा चुके थे। उनके पिता एक ट्रेडर थे और यही यात्राएं थी जिसमें नैन ने तिब्बती कल्चर, कस्टम्स और भाषा सीखी थी। 1956 में अपने पिता के कहने पर नैन अपने भाई मनी के साथ एक जर्मन टीम जिसमें कि हरमन, एडोल्फ एंड रॉबर्ट थे, उनको वो तिब्बत ले जा रहे थे। मगर तिब्बत ने उन्हें एंट्री नहीं दी और आधे रास्ते से ही उन्हें वापस आना पड़ा। इस टीम को नैन बहुत पसंद आए और टीम ने नैन को उनके साथ यूरोप चलने के लिए भी कहा, मगर नैन ने मना कर दिया।
इस टीम ने आगे अपने ब्रिटिशर दोस्त को नैन सिंह को रेकमेंड किया और इसी तरह नैन अपने भाई मनी के साथ आ पहुंचे Dehradun, Great Trigonometrical Survey of India के हेडक्वार्टर। देहरादून में इन्हें मोंटगोमरी ने सर्वे के कुछ गुण सिखाए। कैसे करते हैं सर्वे, कैसे होते हैं सर्वे के उपकरण, उन्हें कैसे इस्तेमाल किया जाता है, spy कैसे अपने उपकरण को छुपाता है, ये सब बातें सिखाई। थर्मोमीटर में इस्तेमाल होने वाली मरकरी को एक खास बने बोल के नीचे छुपाया गया, यानी कि कटोरी के नीचे कांच के अंदर। एक नया प्रेयर व्हील बनाया गया जिसमें नोट्स छुपाए जा सके, और एक रुद्राक्ष की माला भी दी जिसमें 108 की बजाय 100 बीड्स थे, और उन्हें किसी भी टेरेन में एक कदम प्रिसाइसली 33 इंच का रखना सिखाया गया ताकि वो नाप सके। इन सब तैयारी के बाद नैन और मणि निकलते हैं तिब्बत के लिए। मणि पश्चिमी तिब्बत की तरफ से निकलते हैं और नैन तिब्बत की राजधानी लासा के लिए निकलते हैं। नैन एक ट्रेडर्स की टोली के साथ जाते हैं तिब्बत। रास्ते में एक रात ट्रेडर्स नैन को चकमा देकर उसके पैसे चुराकर भाग जाते हैं और नैन अकेले रह जाते हैं एक वीरान सी जगह पर। पर नैन के साथ उनका एक बैग रह जाता है जिसमें सबसे नीचे एक चोर पॉकेट में रखा था एक सेक्सटेंट, एक थर्मोमीटर, एक क्रोनोमीटर, एक कंपास और एक मरकरी का कंटेनर। नैन अकेले थे, उनके पास खाने के पैसे भी नहीं थे, मगर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। वो आगे चल पड़े लासा की ओर। भीख मांगते, मजदूरी करते, कई महीनों बाद जाकर आखिर जनवरी 1865 में वो पहुंचे लासा। नैन सिंह ने अपने आप को एक तीर्थयात्री बताया और वो उस समय के दलाई लामा से भी मिले थे। लासा में उन्होंने टीचर बनकर कुछ मर्चेंट्स को अकाउंटिंग भी पढ़ाई, मगर वो तब डर गए जब उनके सामने तिब्बत की अथॉरिटीज ने एक चाइनीज इंसान को मार दिया क्योंकि वो बिना परमिट के लासा में आया था। इसके बाद नैन सिंह ने दिन के समय अपने कमरे से बाहर निकलना कम कर दिया। वो रात को बाहर निकलते थे और अपने सेक्सटेंट और तारों की मदद से लैटिट्यूड और पानी की बॉइलिंग पॉइंट को मेजर करके ऑल्टीट्यूड यानी कि हाइट नापते थे और अपने नोट्स में रिकॉर्ड करते थे। नैन ने लासा का ऑल्टीट्यूड बताया था 3420 मीटर्स और आज असल में निकला है 3540 मीटर। नैन सिंह अप्रैल में लासा से निकले और 800 किलोमीटर पश्चिम की तरफ चले गए, सांगपो नदी के किनारे किनारे अपने कारवां के साथ। फिर एक रात सही मौका देखकर वो कारवां से भाग आए मानसरोवर होते हुए देहरादून। नैन ने अपने 21 महीने के एडवेंचर में 1000 किलोमीटर से ज्यादा का एरिया सर्वे किया था। 31 जगहों का लैटिट्यूड मेजरमेंट लिया था और 33 जगहों का ऑल्टीट्यूड मेजरमेंट। इसके बाद नैन अपने भाइयों के साथ दो बार और तिब्बत गए।
और बचे हुए एरिया को भी मेजर किया। ये काम वो 1875 तक करते रहे। 1877 में नैन सिंह को दिया गया Royal Geographical Society's Patrons Medal for his great journeys and surveys in Tibet and along the upper Brahmaputra he has determined the position of Lhasa and positive knowledge of the map of Asia. Henry Yule ने उनके बिहाफ पर यह अवार्ड रिसीव किया था। Henry Yule के बारे में आप इस वीडियो में जान सकते हैं। 27 जून 2004 को भारत ने एक पोस्टेज स्टैम्प भी निकाला नैन सिंह के सम्मान में। 2006 में शेखर पाठक और उमा भट्ट ने उन पर लिखी एक बायोग्राफी जिसका नाम रखा एशिया की पीठ पर। और 21 अक्टूबर 2017 को गूगल ने, जी हाँ गूगल ने उनके 187th birthday पर एक गूगल डूडल उन पर निकालकर उन्हें सम्मानित किया। लद्दाख की प्रसिद्ध पैंगोंग झील के दक्षिण की पहाड़ियों का नाम उन्हीं के नाम पर रखा गया है, नैन पर्वत श्रृंखला। तो ये थी कहानी नैन सिंह की। अब जिन दूसरे spy की मैं बात करने वाला हूं उनकी कहानी भी नैन सिंह से ही शुरू होती है। इनकी कहानी शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप भारत के नक्शे पर और खासकर माउंट एवरेस्ट की खोज पर एक मजेदार कहानी सुनना चाहते हैं तो ये एपिसोड देख सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल रहा हूं। अच्छा, नैन सिंह के काम ने ब्रिटिशर्स के सामने एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग ज्योग्राफिकल सवाल लाके खड़ा कर दिया था कि क्या सांगपो ही ब्रह्मपुत्र है? इस मिस्ट्री को सुलझाने सर्वे के अधिकारियों ने एक तरकीब निकाली। उन्होंने स्पाइस की दो टीम बनाई। योजना के मुताबिक पहली टीम को तिब्बत जाकर सांगपो नदी में कुछ लकड़ी के लॉग्स फेंकने थे। उन्हें तिब्बती महीने के फिफ्थ डे से फिफ्टींथ डे तक रोजाना 50 लकड़ी के लॉग्स सांगपो नदी में बहाने थे और दूसरी टीम को नीचे ब्रह्मपुत्र नदी में असम में उन लॉग्स को चेक कर कर पकड़ना था। तिब्बत जाने वाली टीम के दो spy रखे गए थे। एक चाइनीज लामा था और दूसरा था सिक्किम प्रदेश का एक सर्वेयर जिसका नाम था kinthup. ऐसा लगता है कि सर्वे अधिकारियों ने लामा को गलत पढ़ लिया, क्योंकि लामा काम से ज्यादा इस मिशन पर मौज करने आया था। उसे दारू पसंद थी। एक गांव में इन दोनों की टीम चार महीने तक रुकी रही क्योंकि लामा को उनके होस्ट की बीबी से प्यार हो गया था। जब गांव वालों को पता लगा इस रिश्ते का तो लामा को उस समय 25 रुपए देकर अपनी जान बचानी पड़ी और वहां से भागा। kinthup एक सीधा लड़का था, मगर अथॉरिटी सारी लामा के पास थी। kinthup को गुमराह कर लामा ने kinthup को एक तिब्बती सरपंच को बेच दिया एज अ स्लेव और वहां से भाग निकला। kinthup बेचारे ने एक साल तक गुलाम की तरह काम किया और इसके बाद वो किसी तरह भाग निकला। उसने बचने के लिए एक बौद्ध मठ में शरण ली। मठ में कई महीनों तक उसने नौसिखी भिक्षुक की तरह अपना जीवन बिताया और फिर मोंग से तीर्थ यात्रा की आज्ञा लेकर वो वहां से निकला तिब्बत के लिए।
इन सब बातों के बावजूद kinthup अपना मिशन भूला नहीं था। वो सांगपो नदी के किनारे एक जगह पर रुका। वहां उसने आराम से पेशेंस से 500 लकड़ी के लॉक्स काटे, उन्हें एक गुफा में छिपाया और वापस मठ आया। फिर मठ से वो लासा गया। वहां उसने कुछ सिक्किमी लोगों को एक पत्र दिया। इस पत्र में उसने सर्वे के अधिकारियों के लिए लिखा था, सर, जो लामा मेरे साथ भेजा गया था उसने मुझे गुलाम के रूप में एक जोंगपेन को बेच दिया और सारे सरकारी उपकरण और पैसे लेकर भाग गया है। इसके बावजूद मैंने योजना के अनुसार 500 लॉग्स बना लिए हैं, जिनको मैं सांगपो में फेंकूंगा तिब्बती कैलेंडर के 10वें महीने चुहलुक के 5वें से 15वें दिन तक। इसके बाद kinthup ने ऐसा ही किया। सांगपो में बहे वो सभी लकड़ी के लॉग्स असम के ब्रह्मपुत्र में जरूर आए होंगे, क्योंकि आज हम जानते हैं कि सांगपो ही ब्रह्मपुत्र है। मगर उस समय यह पत्र अधिकारियों तक कुछ देरी से पहुंचा और तब तक दूसरी टीम असम से जा चुकी थी, इसलिए वो लॉग्स बहकर चले गए होंगे और किसी ने देखा भी नहीं होगा। इसी वजह से kinthup को कभी एक्लेम नहीं मिला और kinthup ने अपना सारा बचा हुआ जीवन एक टेलर का काम करते हुए निकाल दिया दार्जिलिंग में। ये थी kinthup की असल कहानी, जिसे आप नीचे दिए गए विकिपीडिया लिंक पर पढ़ सकते हैं। इसी बात के साथ मैं आज का एपिसोड खत्म करता हूं। मैं हूं आपका होस्ट Akshaya Kapoor. देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। And yes, please don't forget to like, share and subscribe. Thank you.